त्रिकोणमितीय अनुपातों के चिन्ह, साइन ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियोज। तो पूर्व कक्षा में आपने निर्देशांक ज्यामिति का अध्ययन किया हुआ है, जहाँ पर हमने देखा था कि एक समतल पर दो परस्पर लंबवत निर्देशाक्ष, जिसे x और y अक्ष के नाम से जाना जाता है, ये कुछ इस प्रकार होते हैं। इन दोनों अक्षों का जो प्रतिच्छेद बिंदु है इसे मूल बिंदु कहते हैं, इसे O00 से प्रदर्शित करते हैं। अब ये जानते हैं कि x अक्ष पर मूल बिंदु से राइट साइड पर अगर आप मूव करें तो उसे धनात्मक और लेफ्ट साइड पे अगर मूव करें तो उसे ऋणात्मक लिया जाता है। इसी प्रकार मूल बिंदु से ऊपर की ओर y अक्ष में धनात्मक और मूल बिंदु से नीचे की ओर y अक्ष में ऋणात्मक लिया जाता है। तो इस तरीके से x और y अक्ष की धनात्मक अक्षों के बीच में जो क्षेत्र बन रहा है इसे प्रथम चतुर्थांश के नाम से जाना जाता है। X अक्ष की ऋणात्मक और y अक्ष की धनात्मक दिशा में जो क्षेत्र है इसे द्वितीय चतुर्थांश के नाम से जाना जाता है। X अक्ष की ऋणात्मक और y अक्ष की ऋणात्मक क्षेत्र के बीच में यहाँ पर जो क्षेत्र आ रहा है इसे तृतीय चतुर्थांश के नाम से जाना जाता है और अंत में जो क्षेत्र बचा हुआ है इसे चतुर्थ चतुर्थांश के नाम से जाना जाता है। तो अब हम ये देखेंगे कि अलग-अलग चतुर्थांशों में, या इसे पाद के नाम से भी जाना जाता है, तो अलग-अलग पादों पर त्रिकोणमितीय अनुपातों का चिन्ह किस तरीके से परिवर्तित होता है इसे हम देखेंगे। चलिए इस चित्र में देखते हैं कि ये जो बिंदु P है यह प्रथम चतुर्थांश पर है। P से x अक्ष पर एक लंब खींचा और उसे हमने PM नाम दिया। तो यहाँ पर ये जो रेखा OP है ये x अक्ष की धनात्मक दिशा के साथ थीटा का कोण बना रही है। तो प्रथम चतुर्थांश में ये जो थीटा है इसका मान 0 और 90 अंश के बीच में होगा। तो OP, PM और OM ये तीनों के तीनों जो लंबाइयाँ होगी यह धनात्मक मान हमें मिलेगा। क्योंकि x अक्ष में धनात्मक दिशा में है, PM भी धनात्मक है और OP चूंकि यह कर्ण है तो ये लंबाई हमेशा धनात्मक होगी। तो इस तरीके से प्रथम चतुर्थांश पर इस कोण के लिए आधार, लंब और कर्ण तीनों राशियों का मान धनात्मक है। तो इस वजह से प्रथम चतुर्थांश पर sine, cosec, cos, sec, tan और कॉट सभी त्रिकोणमितीय निष्पत्तियाँ या फिर फलन धनात्मक मान रखते हैं। जब कोण थीटा दूसरे पाद में है या द्वितीय चतुर्थांश पर है, अर्थात थीटा का मान 90 और 180 अंश के बीच में है, तो लंब PM धनात्मक होगा, आधार OM जो होगा वो ऋणात्मक होगा। चूँकि OP धनात्मक है इसलिए साइन और कोसेक धनात्मक होंगे, लेकिन शेष जो त्रिकोणमितीय अनुपात है कॉस, टैन, सेक और कॉट ये हमें ऋणात्मक मान देंगे।
अब जब कोण तृतीय चतुर्थांश पर है, तब थीटा का मान 180 और 270 अंश के बीच में होगा। तब लंब PM और आधार OM ये दोनों ऋणात्मक होंगे। परिणाम स्वरूप tan theta और cot theta दोनों धनात्मक मान देंगे। इसके अलावा शेष त्रिकोणमितीय फलन साइन, कॉस, कोसेक और सेक ये ऋणात्मक मान हमें देंगे। यदि थीटा कोण चौथे चतुर्थांश पर है, अर्थात थीटा का मान 270 और 360 अंश के बीच में है, तब OM जो होगा यह धनात्मक मान देगा, लंब PM यह ऋणात्मक होगा। इस वजह से कॉस और सेक ये दो त्रिकोणमितीय निष्पत्ति धनात्मक मान देंगे। शेष सभी त्रिकोणमितीय फलन या अनुपात साइन, टेन, कोसेक और कॉट ये ऋणात्मक मान देंगे। तो इस तरीके से हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि प्रथम चतुर्थांश पर सभी त्रिकोणमितीय फलन धनात्मक होते हैं, द्वितीय चतुर्थांश पर साइन और कोसेक धनात्मक होते हैं, शेष सभी त्रिकोणमितीय फलन ऋणात्मक होते हैं। तृतीय चतुर्थांश पर टेन और कॉट धनात्मक मान देंगे और शेष त्रिकोणमितीय फलन इस चतुर्थांश पर ऋणात्मक मान देंगे। चतुर्थ चतुर्थांश पर कॉस और सेक यह हमें धनात्मक मान देगा और शेष सभी त्रिकोणमितीय अनुपात यह ऋणात्मक मान देगा। कोण माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना, जैसे कि sine of minus theta, cos of minus theta, tan of minus theta, cot of minus theta, sec of minus theta और कोसेक ऑफ माइनस थीटा, इसे हम आगे देखेंगे। तो इसके लिए हम एक चित्र बनाते हैं। माना कि OP एक प्रारंभिक रेखा है और OX के धन दिशा के साथ में यह थीटा कोण बनाता है और ऋणात्मक दिशा में यहाँ पर हम OP dash ऐसा नाम दे रहे हैं, ये माइनस थीटा कोण बनाता है। चूँकि हम जानते हैं कि घड़ी की उल्टी दिशा में कोण का मापन धनात्मक व घड़ी की दिशा में कोण का मान ऋणात्मक लिया जाता है, तो इस वजह से यहाँ पर कोण XOP ये इक्वल टू थीटा है और कोण XOP dash ये माइनस थीटा है। अब P P dash को हमने मिला दिया जो कि OX को बिंदु M पर काटती है, अर्थात ये जो PM है यह लंब है OX पर और P dash M ये भी लंब है OX dash पर। इससे यह स्पष्ट है कि MP और MP dash ये परिमाण में बराबर हैं, किंतु चिन्ह में यह विपरीत होंगे, अर्थात PM ये हमें धनात्मक मान मिलेगा और P dash M ये हमें ऋणात्मक मान मिलेगा।
तो इस ज्यामिति से हम ये देख सकते हैं कि समकोण त्रिभुज OMP और OMP dash ये दोनों सर्वांगसम होंगे। तो त्रिकोणमितीय अनुपातों की परिभाषा से हम लिख सकते हैं sine of minus theta equal to M P dash upon O P dash. अब ये एम पी डैश को हम लिख सकते हैं minus of M P upon O P. अब यदि ये माइनस चिन्ह बाहर निकल जाए तो हम लिख सकते हैं minus M P upon O P. और ये चित्र में देखिए कि ये एम पी अपॉन ओ पी इसे हम साइन थीटा लिख सकते हैं। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है sine of minus theta equal to minus sine theta. अब cos of minus theta equal to हम लिखेंगे O M upon O P dash equal to होगा O M upon O P equal to cos theta. तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं cos of minus theta equal to cos theta. अब इसी चित्र में हम देखते हैं tan ऑफ माइनस थीटा, तो हम लिखेंगे tan of minus theta equal to M P dash upon O M. और एम पी डैश को एम पी में कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, M P dash equal to minus M P होगा। तो आगे जो अनुपात वो हमें मिलेगा minus M P upon O M. यदि माइनस चिन्ह को बाहर निकाला जाए तो हमें अनुपात मिल रहा है minus of M P upon O M, जो कि टेन थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से ये हमें मिल रहा है माइनस टेन थीटा, अर्थात tan of minus theta equal to minus tan theta. इसी प्रकार हमें मिलेगा cot of minus theta equal to minus cot theta, sec of minus theta equal to sec theta और cosec of minus theta equal to minus cosec theta. कोण 90 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना। तो माना कि एक प्रारंभिक रेखा OP अपनी स्थिति OA से धन दिशा में घूमकर कोण POA equal to theta बनाकर OP पर रुक जाती है। अब पुनः माना कि परिक्रामी रेखा OP अपनी प्रारंभिक स्थिति OA से पहले धन दिशा में घूमकर कोण BOA equal to 90 degree बनाती है और फिर ऋण दिशा में घूमकर परिमाण में थीटा के बराबर कोण BOP dash बनाकर अपनी नई स्थिति OP dash पर आकर रुक जाती है। तब कोण AOP dash बराबर 90 माइनस थीटा।
अब यदि हम माने कि OP बराबर OP dash होगा, बिंदु P और P dash से OA पर क्रमशः PM और P dash M dash लंब डालें। अब त्रिभुज POM और त्रिभुज P dash O M dash में यदि हम देखें तो OP बराबर OP dash, फिर कोण PMO बराबर कोण P dash M dash O प्रत्येक 90 अंश का कोण बना रहे हैं, तथा कोण POM बराबर कोण O P dash M dash, प्रत्येक कोण जो है वो थीटा का है। तो इस प्रकार कोण भुजा कोण सर्वांगसमता का उपयोग करके हम लिख सकते हैं कि त्रिभुज POM यह सर्वांगसम है त्रिभुज O P dash M dash के। तो इस वजह से हम यहां पर लिख सकते हैं कि OM बराबर P dash M dash तथा PM बराबर OM dash. त्रिकोणमितीय अनुपातों की परिभाषा से sine of 90 minus theta equal to होगा M dash P dash upon O P dash. अब सर्वांगसमता से हमें जो कुछ रिजल्ट्स मिले थे उसे हम लिख सकते हैं sine of 90 minus theta equal to O M upon O P. अब ये O M upon O P चित्र अनुसार इसे हम कॉस थीटा लिख सकते हैं। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है sine of 90 minus theta equal to cos theta. अब देखते हैं cos of 90 minus theta, ये इक्वल टू इसे हम लिखेंगे O M dash upon O P dash equal to M P upon O P, और ये M P upon O P यह साइन थीटा है। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है cos of 90 minus theta equal to sine theta. अगला है tan of 90 minus theta equal to M dash P dash upon O M dash equal to हम लिख सकते हैं M P upon O M, और ये tan theta के बराबर है। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है cot of 90 minus theta equal to tan theta. Cosec of 90 minus theta equal to O P dash upon M dash P dash equal to O P upon O M, और ये O P upon O M जो है ये सेक थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं cosec 90 minus theta equal to sec theta, और अंत में sec 90 minus theta equal to होगा O P dash upon O M dash equal to O P upon O M, और ये O P upon O M जो है ये कोसेक थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है sec of 90 minus theta equal to cosec theta. कोण 90 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना।
माना कि कोई परिक्रामी रेखा OA अपनी प्रारंभिक स्थिति OA से धनात्मक या वामावर्त दिशा में घूमकर कोण POA बराबर थीटा कोण बनाकर OP पर स्थिर हो जाती है। अब पुनः परिक्रामी रेखा OA अपनी प्रारंभिक स्थिति OA से वामावर्त में पहले कोण BOA बराबर 90 डिग्री से घूमकर OB पर आती है तथा फिर धन दिशा में कोण P dash O B equal to theta से पुनः घूमकर अंत में OP dash स्थिति पर आती है। तब हम लिख सकते हैं कोण P dash O A बराबर 90 प्लस थीटा, माना OP equal to O P dash. अब बिंदु P व P dash से OA पर क्रमशः लंब PM और P dash M dash डालें। तो अब त्रिभुज POM और त्रिभुज P dash O M dash में OP बराबर OP dash, कोण PMO बराबर कोण P dash M dash O, प्रत्येक कोण जो 90 अंश का है, और फिर अंत में कोण POM बराबर कोण O P dash M dash, प्रत्येक कोण जो है ये थीटा का है। तो इस तरीके से त्रिभुज POM सर्वांगसम है त्रिभुज O P dash M dash. तो इसे हम लिख सकते हैं कि PM बराबर माइनस ओ एम डैश तथा OM बराबर P dash M dash. अब त्रिकोणमितीय अनुपातों की परिभाषा से हम लिख सकते हैं sine of 90 plus theta equal to चित्रानुसार ये M dash P dash upon O P dash के बराबर होगा। बराबर हम लिख सकते हैं ओ एम बराबर ओ पी, ओ एम बटे ओ पी, और ये कॉस थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है sine of 90 plus theta equal to cos theta. अब देखते हैं कॉस ऑफ 90 प्लस थीटा ये इक्वल टू होगा O M dash upon O P dash के equal to minus M P upon O P. अब ये M P upon O P ये साइन थीटा के बराबर है, तो इस तरीके से हमें मिल रहा है cos of 90 plus theta equal to minus sine theta. Tan 90 plus theta equal to M, M dash P dash upon O M dash. अब ये इक्वल होगा O M upon minus M P. यदि माइनस चिन्ह को बाहर लें तो देखिए कि O M upon M P ये कॉट थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं tan of 90 plus theta equal to minus cot theta. अब चलते हैं कॉट ऑफ 90 प्लस थीटा के लिए। Cot of 90 plus theta equal to होगा O M dash upon M dash P dash, ये इक्वल होगा minus M P upon O M के। अब ये M P upon O M ये टेन थीटा के बराबर है, तो इस तरीके से हमें मिल रहा है cot of 90 plus theta equal to minus tan theta.
Cosec 90 plus theta equal to हम लिख सकते हैं O P dash upon M dash P dash, ये इक्वल होगा O P upon O M के, और O P upon O M ये सेक थीटा है। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है cosec 90 plus theta equal to sec theta, और अंत में सेक ऑफ 90 प्लस थीटा ये इक्वल टू होगा O P dash upon O M dash के, इक्वल टू हम लिख सकते हैं O P upon minus M P. O P upon M P ये कोसेक थीटा है, तो इस तरीके से हमें मिल रहा है sec of 90 plus theta equal to minus cosec theta. कोण 180 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना। तो पूर्व की भांति हम चित्र में देखते हैं कि माना कोई प्रारंभिक रेखा अपनी प्रारंभिक स्थिति ओ ए से धन दिशा में घूमकर कोण पी ओ ए बराबर थीटा बनाकर ओ पी में आ जाती है। अब पुनः माना कि परिक्रामी रेखा अपनी प्रारंभिक स्थिति ओ ए से धन दिशा में दो समकोण से घूम जाती है और ओ ए डैश स्थिति में आ जाती है। तत्पश्चात यह ऋण दिशा में थीटा कोण घूमकर ओ पी डैश की स्थिति में आ जाती है। तब हम लिख सकते हैं कोण ए ओ पी डैश बराबर 180 ऋण थीटा, माना ओ पी बराबर ओ पी डैश है। तो बिंदु P व P dash से क्रमशः पी एम व P dash M dash लंब ओ ए पर खींचा। तो अब त्रिभुज पी ओ एम और त्रिभुज P dash O M dash में हमने पहले माना था कि ओ पी बराबर ओ पी डैश है। अब कोण पी एम ओ बराबर कोण P dash M dash O होगा, क्योंकि प्रत्येक जो है वो 90 अंश का कोण बना रहा है, और कोण पी ओ एम बराबर कोण P dash O M dash होगा, प्रत्येक कोण थीटा का है। तो इस तरीके से ये जो दोनों त्रिभुज हैं, त्रिभुज पी ओ एम और त्रिभुज P dash O M dash, ये सर्वांगसम होंगे। तो सर्वांगसमता की परिभाषा से हम आगे लिख सकते हैं पी एम बराबर पी डैश एम डैश तथा ओ एम डैश बराबर माइनस ओ एम। अतः हम आगे लिख सकते हैं sine of 180 minus theta ये इक्वल टू होगा M dash P dash upon O P dash के, और ये बराबर होगा M P upon O P के, और M P upon O P sine theta के बराबर है। अतः हम लिख सकते हैं sine 180 minus theta equal to sine theta. अब चलते हैं कॉस पर। Cos 180 minus theta equal to O M dash upon O P dash equal to minus O M upon O P. अब ये जो ओ एम अपॉन ओ पी है इसे हम कॉस थीटा लिख सकते हैं। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है cos of 180 minus theta equal to minus cos theta.
Tan of 180 minus theta equal to M dash P dash upon O M dash equal to M P upon minus O M. अब ये M P upon O M ये tan theta के बराबर है, तो इस तरीके से इसे हम आगे लिख सकते हैं tan of 180 minus theta equal to minus tan theta. अब चलते हैं कॉट पर। Cot 180 minus theta equal to होगा O M dash upon M dash P dash equal to minus O M upon M P. अब ये O M upon M P ये कॉट थीटा के बराबर है, तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं cot 180 minus theta equal to minus cot theta. अब cosec 180 minus theta equal to होगा O P dash upon M dash P dash equal to O P upon M P. अब ये है कोसेक थीटा के बराबर, तो इस तरीके से cosec of 180 minus theta equal to cosec theta. और अंत में चलते हैं सेक थीटा के लिए। Sec 180 minus theta equal to O P dash upon O M dash equal to O P upon minus O M. अब ये जो O P upon O M है इसे हम सेक थीटा लिख सकते हैं, तो इस तरीके से sec 180 minus theta equal to minus sec theta होगा। कोण 180 प्लस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना। चित्र में देखते हैं कि माना कोई परिक्रामी रेखा अपनी प्रारंभिक स्थिति ओ ए से धन दिशा में घूमकर कोण पी ओ ए बराबर थीटा बनाकर ओ पी की स्थिति में आ जाती है। अब पुनः माना परिक्रामी रेखा अपनी प्रारंभिक स्थिति ओ ए से धन दिशा में दो समकोण के बराबर घूमकर ओ ए डैश स्थिति में आ जाती है और फिर ओ ए डैश से आगे धन दिशा में घूमकर थीटा कोण से घूमकर ओ पी डैश स्थिति में आ जाती है। तब कोण ए ओ पी डैश बराबर 180 डिग्री धन थीटा। अब माना ओ पी जो है ये ओ पी डैश के बराबर है। अब बिंदु पी व पी डैश से ए डैश ओ पर क्रमशः पी एम व पी डैश एम डैश लंब डाला। तो चित्रानुसार त्रिभुज पी ओ एम व त्रिभुज P dash O M dash में ओ पी बराबर ओ पी डैश है और कोण पी एम ओ ये बराबर होगा कोण P dash M dash O के, क्योंकि प्रत्येक कोण 90 अंश का है, और कोण एम ओ पी बराबर कोण M dash O P dash, प्रत्येक कोण 90 अंश का है। तो इस तरीके से कोण भुजा कोण सर्वांगसमता का उपयोग करते हुए हम लिख सकते हैं कि त्रिभुज POM सर्वांगसम है त्रिभुज P dash O M dash के। तो यहाँ से हमें मिलेगा M डैश पी डैश बराबर माइनस एम पी और ओ एम डैश बराबर माइनस ओ एम। अब चित्र में देखकर आगे लिख सकते हैं sine of 180 plus theta equal to होगा M dash P dash upon O P dash बराबर minus M P upon O P, और ये जो M P upon O P है इसे हम लिख सकते हैं साइन थीटा। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है sine of 180 plus theta equal to minus sine theta. अब कॉस के लिए देखते हैं, cos 180 plus theta equal to O M dash upon O P dash equal to होगा minus O M upon O P के। अब ये जो O M upon O P है इसे हम कॉस थीटा लिख सकते हैं। तो इस तरीके से cos 180 plus theta equal to minus cos theta मिलेगा। अब tan पर चलते हैं। tan 180 plus theta equal to हम लिख सकते हैं m dash P dash upon O M dash equal to minus M P upon minus O M. तो इस तरीके से हमें मिल रहा है ये M P upon O M जो कि tan theta के बराबर है। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है tan of 180 plus theta equal to tan theta. अब कॉट के लिए चलते हैं। Cot of 180 plus theta equal to O M dash upon M dash P dash equal to होगा minus O M upon minus M P के। अब माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगा और हमें मिलेगा O M upon M P जो कि कॉट थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं cot 180 plus theta equal to cot theta. अब लिख सकते हैं आगे कोसेक थीटा के लिए, cosec of 180 plus theta equal to O P dash upon M dash P dash जो कि बराबर होगा O P upon minus M P के। यदि माइनस चिन्ह को बाहर लिखा जाए तो ये जो O P upon M P है ये कोसेक थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं cosec 180 plus theta equal to minus cosec theta. और अंत में sec of 180 plus theta equal to होगा O P dash upon O M dash के बराबर लिख सकते हैं O P upon minus O M. अब ये जो O P upon O M है ये सेक थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से हमें मिलेगा sec 180 plus theta equal to minus sec theta. कोण 270 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना। माना कोई परिक्रामी रेखा अपनी प्रारंभिक स्थिति OA से धन दिशा में घूमकर कोण POA बराबर थीटा बनाकर OP स्थिति में आ जाता है।
अब पुनः माना कि ये परिक्रामी रेखा OA अपनी स्थिति OA से धन दिशा में तीन समकोण घूमकर, अर्थात 270 अंश घूम जाती है, और फिर ऋण दिशा में थीटा कोण घूमकर OP dash स्थिति में आ जाती है। तब हम लिख सकते हैं कोण AOP dash बराबर 270 माइनस थीटा। अब इस चित्र में माना कि OP बराबर OP dash है। अब बिंदु P और P dash से AOA dash पर हम लंब डालते हैं, जो कि PM और P dash M dash लंब मिल रहा है। तो अब त्रिभुज POM और त्रिभुज P dash O M dash में हमने माना था कि OP और OP dash बराबर है। अब ये जो कोण है, कोण PMO बराबर होगा कोण P dash M dash O के, क्योंकि प्रत्येक कोण 90 अंश का है, और कोण POM बराबर कोण P dash O M dash, प्रत्येक कोण थीटा है। तो इस तरीके से कोण भुजा कोण से हम लिख सकते हैं कि त्रिभुज POM सर्वांगसम है त्रिभुज P dash O M dash के। तो इससे हम इस निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि M dash P dash जो है ये बराबर होगा माइनस ओ एम के तथा ओ एम डैश बराबर होगा माइनस एम पी के। तो इसे हम आगे लिख सकते हैं sine 270 minus theta equal to M dash P dash upon O P dash, जो कि बराबर होगा minus O P upon O P के। अब ये जो O M upon O P है ये कॉस थीटा है, तो इस तरीके से sine 270 minus theta equal to minus cos theta मिलेगा। कॉस 270 माइनस थीटा को हम लिख सकते हैं equal to O M dash upon O P dash equal to minus M P upon O P, और ये इक्वल टू होगा माइनस साइन थीटा के। तो इस तरीके से cos of 270 minus theta equal to minus sine theta होगा। अब चलते हैं tan के लिए। Tan 270 minus theta equal to M dash P dash upon O M dash, जो कि इक्वल होगा minus O M upon minus M P के। माइनस और माइनस कैंसिल हो जाएगा, O M upon M P, इसे हम लिख सकते हैं कॉट थीटा। तो इस तरीके से मिल रहा है tan 270 minus theta equal to cot theta. अब कॉट के लिए देखते हैं, cot 270 minus theta equal to O M dash upon M dash P dash equal to होगा minus M P upon minus O M के। तो M P upon O M इसे हम लिख सकते हैं tan theta. तो इस तरीके से हमें मिल रहा है cot of 270 minus theta equal to tan theta.
Cosec 270 minus theta equal to O P dash upon M dash P dash, जो कि बराबर होगा तो O P upon O M जो होगा ये सेक थीटा के बराबर होगा। तो इस तरीके से हमें मिल रहा है cosec 270 minus theta equal to minus sec theta. और अंत में sec 270 minus theta equal to लिख सकते हैं O P dash upon O M dash, जो कि बराबर होगा O P upon minus M P के। माइनस चिन्ह को यदि बाहर लिखा जाए तो O P upon M P ये कोसेक थीटा के बराबर होगा। तो इस तरीके से sec 270 minus theta equal to minus cosec theta होगा। कोण 270 प्लस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना। तो चित्र में हम देखते हैं कि माना कोई परिक्रामी रेखा अपनी प्रारंभिक स्थिति ओ ए से धनात्मक दिशा में घूमकर कोण पी ओ ए बराबर थीटा बनाता है और ओ पी स्थिति में आ जाती है। अब पुनः माना परिक्रामी रेखा अपनी प्रारंभिक स्थिति ओ ए से धन दिशा में तीन समकोण के बराबर घूमकर ओ बी डैश स्थिति में आ जाती है और फिर आगे धन दिशा में थीटा कोण से घूमकर अंत में ओ पी डैश स्थिति में आ जाती है। तब लिख सकते हैं कि कोण ए ओ पी डैश बराबर 270 प्लस थीटा। अब माना कि ओ पी बराबर ओ पी डैश है, तब बिंदु P और P dash से ओ ए पर हमने लंब खींचा जो कि पी एम और पी डैश एम डैश मिला। अब त्रिभुज पी ओ एम तथा त्रिभुज P dash O M dash में हमने माना था कि ओ पी बराबर ओ पी डैश है, तो जो कोण पी ओ एम बराबर कोण O P dash M dash होगा, क्योंकि प्रत्येक कोण जो है ये थीटा का है। अब कोण ओ एम पी बराबर कोण O M dash P dash होगा, क्योंकि दोनों जो कोण है ये 90 अंश के कोण है। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं कि त्रिभुज पी ओ एम सर्वांगसम है त्रिभुज O P dash M dash के। तो इससे हम लिख सकते हैं ओ एम डैश बराबर एम पी तथा एम डैश पी डैश बराबर माइनस ओ एम। अब साइन 270 प्लस थीटा के लिए हम मान निकालते हैं, तो sine 270 plus theta equal to M dash P dash upon O P dash, जो कि बराबर होगा minus O M upon O P के। तो O M upon O P ये कॉस थीटा है, तो इस तरीके से sine 270 plus theta equal to minus cos theta होगा। अब चलते हैं कॉस पर, तो cos 270 plus theta equal to O M dash upon O P dash.
equal to M P upon O P और जो कि साइन थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से cos 270 plus theta equal to sine theta मिलेगा। Tan 270 plus theta equal to M dash P dash upon O M dash जो कि बराबर होगा minus O M upon M P के। अब O M upon M P ये कॉट थीटा है, तो इस तरीके से tan 270 plus theta equal to cot theta. अब कॉट के लिए इस एंगल को देखते हैं तो cot 270 plus theta equal to O M dash upon M dash P dash बराबर होगा M P upon minus O M के। यदि माइनस को बाहर लिखा जाए तो M P upon O M ये टेन थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से cot 270 plus theta equal to minus tan theta मिलेगा। Cosec 270 plus theta equal to O P dash upon M dash P dash बराबर लिख सकते हैं O P upon minus O M. यदि माइनस चिन्ह को बाहर लिखा जाए तो ये जो O P upon O M है ये सेक थीटा के बराबर है। तो इस तरीके से cosec 270 plus theta equal to minus sec theta मिलेगा। और अंत में sec 270 plus theta equal to हम लिखेंगे O P dash upon O M dash जो कि बराबर होगा O P upon M P के, जो कि हमें मिलेगा equal to minus cosec theta. तो इस तरीके से sec 270 plus theta equal to minus cosec theta होगा। कोण 360 माइनस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना। तो हम ये जानते हैं कि परिक्रामी रेखा माइनस थीटा से घूमकर जिस स्थिति में होगी उसी स्थिति में वह धन दिशा में एक पूरा चक्कर लगाने के बाद तथा फिर ऋण दिशा में थीटा कोण से घूमने के बाद भी रहेगी। अतएव कोण 360 माइनस थीटा की त्रिकोणमितीय निष्पत्तियाँ वही होगी जो कोण माइनस की त्रिकोणमितीय निष्पत्तियाँ हैं। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं sine 360 minus theta equal to sine of minus theta, जो कि इक्वल होगा माइनस साइन थीटा के। Cos of 360 minus theta equal to cos of minus theta equal to cos theta. Tan 360 minus theta equal to tan of minus theta equal to minus tan theta. Uh, cot 360 minus theta equal to cot of minus theta, जो कि बराबर होगा माइनस कॉट थीटा के। Cosec 360 minus theta equal to cosec of minus theta equal to minus cosec theta. और अंत में sec of 360 minus theta equal to sec of minus theta equal to sec theta होगा।
कोण 360 प्लस थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना। तो हम ये जानते हैं कि कोई परिक्रामी रेखा अपनी प्रारंभिक स्थिति से थीटा कोण बनाकर जिस स्थिति में होगी, उसी स्थिति में वह 360 प्लस थीटा कोण बनाकर भी होगी। इस प्रकार 360 प्लस थीटा के लिए त्रिकोणमितीय अनुपात वही होगा जो कोण थीटा के लिए होगा। तो इस तरीके से हम लिख सकते हैं sine 360 plus theta equal to sine theta, cos 360 plus theta equal to cos theta, tan 360 plus theta equal to tan theta, cot 360 plus theta equal to cot theta, cosec 360 plus theta equal to cosec theta और अंत में sec 360 plus theta equal to sec theta. कोण n into three sixty plus minus theta के त्रिकोणमितीय अनुपातों को कोण थीटा के त्रिकोणमितीय अनुपातों के पदों में व्यक्त करना। तो ये जो n times 360 लिखा हुआ है, इसका मतलब ये कि जो परिक्रामी रेखा है वो n चक्कर पूरा कर चुकी है, क्योंकि एक चक्कर पूरा करने में 360 अंश लगता है। तो यदि n के साथ उसका गुणा कर दें, इसका मतलब है कि वो n चक्कर लगा चुका है। अब यदि वो प्लस थीटा होगा तो वह प्रथम चतुर्थांश पे आएगा, यदि वो माइनस थीटा के फॉर्म पर होगा तो वह चतुर्थ चतुर्थांश पर आएगा। तो इसी तरीके से हम यह लिख सकते हैं कि sine of n into three sixty plus theta equal to sine theta, cos of n into three sixty plus theta equal to cos theta, tan of n into three sixty plus theta equal to tan theta, cot n into three sixty plus theta equal to cot theta, cosec n into three sixty plus theta equal to cosec theta और sec n into three sixty plus theta equal to sec theta. तथा sine of n into three sixty minus theta ये बराबर होगा साइन ऑफ माइनस थीटा के, जो कि माइनस साइन थीटा होता है। Cos of n into three sixty minus theta equal to हमें मिलेगा कॉस ऑफ माइनस थीटा और जो कि बराबर होता है कॉस थीटा के। Tan n into three sixty minus theta equal to tan of minus theta equal to minus tan theta. Cot n into three sixty minus theta equal to cot of minus theta, जो कि बराबर होगा minus cot theta के। Cosec of n into three sixty minus theta equal to cosec of minus theta equal to minus cosec theta. Sec n into three sixty minus theta equal to sec of minus theta equal to sec theta.